जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आज बात करेंगे आज के समय में किस फील्ड में हमें अपना करियर बनाना चाहिए। तो साथियों, आज की वीडियो उनके लिए है जो अपने करियर को लेकर चिंतित हैं कि कौन सा कोर्स हमें करना चाहिए, कौन सा कोर्स हमारे लिए बेस्ट रहेगा। तो आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है। यदि आप वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आप डिसीजन ले पाएंगे कि आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की इंफॉर्मेशन वीडियो लाता रहता हूं। तो साथियों, बात करते हैं जो सबसे पहला है। सबसे पहला साथियों, आप आज की डेट में कंप्यूटर की फील्ड में, IT sector में अपना करियर बना सकते हैं। यानी कि यदि आपने ट्वेल्थ किया है तो आप बीटेक सीएस से कर सकते हैं, IT से कर सकते हैं, एआई से कर सकते हैं, बीसीए आप कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म कोर्सेज कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग आप कोर्स कर सकते हैं। यानी कि बहुत सारे कोर्सेज हैं IT की फील्ड में आप अपना करियर बना सकते हैं। छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा कोर्स आप कर सकते हैं। फिर चाहे आपने कुछ भी किया है, आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो भी आप अपना IT की फील्ड में करियर बना सकते हैं, ट्वेल्थ कर लिया है तो भी आप अपना करियर बना सकते हैं। साथियों, इसका स्कोप कभी भी कम होने वाला नहीं है, क्योंकि जो एक टेक्नोलॉजी आ रही है वो सब किस पे डिपेंड करती है, IT पर डिपेंड करती है। तो इसका स्कोप कभी भी कम नहीं होगा। तो आप IT field में अपना करियर बना सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग फील्ड है और काफ़ी अच्छा सैलरी पैकेज है। बात करें साथियों दूसरी फील्ड की, तो दूसरी फील्ड है साथियों, यदि आप मेडिकल की फील्ड से हैं तो आप पैरामेडिकल में डिप्लोमा कोर्सेज कर सकते हैं। यानी कि आप जीएनएम कर सकते हैं, एएनएम कर सकते हैं, आप नर्सिंग में जा सकते हैं, आप ऑर्थो में डिप्लोमा कर सकते हैं। यानी कि बहुत सारे डिप्लोमा कोर्सेज हैं। यदि आप मेडिकल की फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो पैरामेडिकल में आप अपने डिप्लोमा कोर्सेज करके करियर बना सकते हैं। बात करें साथियों नंबर तीन पर, तो नंबर तीन पर है साथियों आप मैनेजमेंट की तरफ जा सकते हैं। यानी कि आप बीबीए कर सकते हैं, आप बीबीए करके अपना करियर बना सकते हैं। यदि आपने ट्वेल्थ किया है उसके बाद में आप अपना एमबीए कर सकते हैं। यदि आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो डायरेक्ट आप एमबीए भी कर सकते हैं। यानी कि मैनेजमेंट में आप अपना करियर बना सकते हैं। एमबीए में भी काफ़ी सारी ब्रांचेज होती हैं, जैसे आप एचआर से, फाइनेंस से, मार्केटिंग से, आईबी से, और भी बहुत सारी ब्रांचेज हैं, उसमें आप अपना एमबीए करके करियर बना सकते हैं। स्कोप काफ़ी अच्छा है। इस फील्ड में उन्हीं कैंडिडेट्स को जाना चाहिए जिनके कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है, जिनको as a team leader work करना अच्छा लगता है, तो वो इस फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। स्कोप इसका भी काफ़ी अच्छा रहने वाला है। बात करें साथियों नंबर फोर पर, तो नंबर फोर पर है साथियों आप किसकी तरफ जा सकते हैं, जुडिशरी की तरफ जा सकते हैं। यानी कि आप लॉ कर सकते हैं। लॉ में भी आप यदि ट्वेल्थ किया है तो आप क्या कर सकते हैं, इंटीग्रेटेड लॉ कर सकते हैं, यानी कि बीए प्लस एलएलबी कर सकते हैं, बीकॉम प्लस एलएलबी कर सकते हैं। यदि आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो आप क्या कर सकते हैं, एलएलबी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपका तीन साल का एलएलबी होगा। यदि आप 12th के बाद करेंगे तो आपका पाँच साल का होगा। बेनिफिट आपको ये रहेगा कि आप लॉ करने के बाद में आप पीसीएसजी का एग्जाम दे सकते हैं, आप बैंकिंग सेक्टर में अपना करियर बना सकते हैं। जितने भी बैंक होते हैं गवर्नमेंट के, प्राइवेट के, सभी में क्या होते हैं, जितने भी उनके फाइनेंशियल मैटर होते हैं उनके लिए एडवोकेट रखे जाते हैं। जितनी भी प्राइवेट कंपनी है, सभी प्राइवेट कंपनी में आपका लीगल एडवाइजर होता है।
आप आर्मी में जा सकते हैं, जैक का एग्जाम होता है यदि आप एलएलबी कर लेते हैं तो, यानी कि आज की डेट में यदि आप लॉ करते हैं तो आपके पास बहुत कैरियर ऑप्शन है। बात करें साथियों नंबर फाइव पर, तो नंबर फाइव पर है साथियों आप जर्नलिज्म की तरफ जा सकते हैं। साथियों जर्नलिज्म में भी आज की डेट में जो स्कोप है काफी अच्छा है। जर्नलिज्म में भी बहुत सारी फील्ड है, जैसे आपको आप क्या बन सकते हैं, न्यूज एंकर बन सकते हैं, आप रिपोर्टर बन सकते हैं, आप वीडियो एडिटर बन सकते हैं, आप राइटर बन सकते हैं, आप कंटेंट राइटर आप बन सकते हैं। बहुत सारी फील्ड है, आपको जर्नलिज्म में भी आप अपना कैरियर बना सकते हैं। जर्नलिज्म में भी जो कैरियर स्कोप है दिन प्रतिदिन आपका बढ़ेगा ही, तो इसमें भी आप अपना कैरियर बना सकते हैं। यदि आपने ट्वेल्थ किया है तो आप उसके बाद भी डायरेक्ट कर सकते हैं। यदि आपने ग्रेजुएशन कर लिया है उसके बाद भी आप डिग्री या डिप्लोमा कोर्स करके अपना इसमें जर्नलिज्म में कैरियर बना सकते हैं। बात करें साथियों नेक्स्ट, तो नेक्स्ट है साथियों यदि आपने ट्वेल्थ किया है या ग्रेजुएशन कर लिया है तो डायरेक्ट आप किसकी तरफ जा सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब की तरफ आप जा सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब की आप तैयारी कर सकते हैं। आज की डेट में बहुत ज़्यादा वैकेंसी आ रही है, चाहे वो आपका स्टेट गवर्नमेंट की बात करें या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें। तो यदि आप किसी भी एग्जाम के लिए अच्छे से मेहनत कर लेते हैं, अच्छे से प्रिपरेशन कर लेते हैं, तो गवर्नमेंट में भी आप अपना करियर बना सकते हैं। तो साथियों I think आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। यदि अभी भी आपको कोई डाउट या क्वेश्चन रह गया है या किसी कोर्स के बारे में आपको पूछना है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं जितने जल्द से जल्द होगा उसका आंसर या उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए साथियों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इस तरीके की इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।